हूम नमा शिवाय भाद्रबद माश्चुक्लपक्ष शुक्रवार पंचमी तिथी दो पहर दो बज कर पच्चीस मिनार तक लगी रहेगी तत्पस्चाथ सश्ठी तिथी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा विशाखा नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी प अभिमानी, आकर्शक, गक्तित्तों वाले, बोलने में चतुर और सत्रों पर विजय पाने वाले होते हैं। पूरे दिन साम 7 बजकर 15 मिनट तक तुला राशी में ही चलते रहेंगे, तत्पस्चाथ ब्रिश्चिक राशी में प्रवेश कर जाएंगे, आज पूरे दिन साम 7 बजकर 15 मिनट तक चंद्रमा की युति सुक्र और ब्रिहस्पत्ति के साथ नहीं बनी रहेगी, मगर नक्ष नकारात्मक पेरणा मिलती रहेगी, मगर चंद्रमा के ब्रिश्चिक राशी में जाने से नकारात्मक विचारों का पैदा होना, भ्रम की स्थिती में उतार चड़ाव और उत्साहींता का संकेत मिलता है मेश राशी के जात्कों के लिए कारेच शेत्र में उत्साह बना रहेगा, चंद्रमा का ब्रिहस्पत्ति के नक्षत्र में होना रचनात्मक रिया सीलता में मदद करेगा और आर्थिक योजनाय फलिभूत होंगी साजेदारी में लाभ मिलेगा, उच अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, पारिवारिक, सुक्षान्ती और मा के स्वास में सुधार महसूस होगा मानसिक सम्यदन सीलता बनी रहेगी और नीजी, रिष्टे प्रगाड होंगे, मगर वित्तिय संकड भी संभव है बिद्यातियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा, छोटी यात्राओं का योग बनता है, स्वास संबंदी सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिष राशी के जात्कों को कारे छेतर में उकलब्धी हासिल होगी, आपके राशी स्वामी सुक्र छठमे भाव में ब्रिहस्तती वा चन्रमा के साथ चल रहे हैं और चन्रमा गुरू के नक्षत्र में है, स्वास्त पर विशेश ध्यान दें, हलाकि नई कार्योजनाओं के लिए समय अनकूल है, नीजी, निवेश, लाहधाई रहेगा, आथिक मामलों में सहयोग बना रहेगा, प्रतियोगी भावना विक्सित होगी, मगर पारिवारिक च मिथों डासिके जात्कों के ब्यावसाई कुथान और नई कार्योजनाओं के लिए समय अनकूल है, साजेदारी के काम आज के लिए लाहधायक रहेंगे, अधूरे काम पूरे होंगे, सरकारी काम का आज में सक्रिय भागी दारी बनी रहेगी, आर्थिक पक्स मजबूत रहे मन थोड़ा आसांत रह सकता है, खाने पीने में सावधानी बरते हैं और साथ सम्बंदी जटिलताएं संभावी थे करकर आशिक के जात्कों के लिए उच्छ अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, उत्साह कारी उर्जा मन मुताबिक बनी रहेगी, और नीजी नीवेश के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, आथिक लाव आपके उसक्रि के भागी दारी के उपर निर्भन करेगा, कामों में सफलता मिलेगी, विद्यातियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा, मगर स्वास सम्मंधी आवशक सावधानी बनाए रखें और नीजी रिस्तों में सकारात्मक सोच बनाए रखें सिंग राजि के जात्मों का उर्जास्तर और जिड़ विश्वास बना रहेगा और सारीरिक रूप से अपने आपको स्वस्त महसूस करेंगे हलाकि ब्यावसाई की ओजनाव में इस्थिता आएगी और विकास के माय प्रसस्त होंगे गूरू की प्रेरणा और मंगल का सहयोग लावदायक सिद्ध होगा सरकारी काम काज पूरे होंगे आर्थिक पक्ष सामान रहेगा मगर अनावशक खर्च वाद वीबाद संबंधी मामले जोसारोपण और पारिवारिक तनाव की इस्थिती भी संभावित है हलाकि ग्रियोपयोगी बस्तों में विद्धियोगी और विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्यान अभ्यापन में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्या राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन कारेच्छमता को बढ़ाने वाला होगा और आत्मिश्वास राचनात्मक कार्यों में खर्चोंगे और सफलता मिलेगी नई कार्योजनाओं के लिए समय उनकूल है साजेदारी के कामों में भी लाव संभव है मित्र वसायोगियों से भी लावकारी प्रस्ताव मिल सकते हैं मगर संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता संभावित है अच्छे कामों में निवेश रायोग बना हुआ है मगर आर्थिक निर्णय लेने में सावधानी रखनी चाहिए मा के स्वास्त के प्रति चिंता संभावित है साथ ही साथ अपने स्वास्त पर भी से सावधानी बढ़ते मौसम संबंधी परिशानिया खास तोर से तचा संबंधी दिक्ते आ सकती है तूला रासि के जात्मों के लिए आज का दिन खास होगा गुरु सुक्रवा चंदर्मा की युति साम तक बनी रहेगी तरपस्चार चंदर्मा अपनी नीच रासि में प्रवेश कर जाएंगे जिसका मीला जूला फल प्रयासों को बढ़ाने वाला मानसिक संतुष्टी और आत्मिश्वास की बिद्धी करने वाला होगा कार्वियोजिनाय सफलता पूर्वा पूरी होंगी कुछ अतिरिक्ती जिम्मेदारी और नेजी निवेश का योग बना हुगा है आर्थिक लावमन मुताबिक मिलता रहेगा मगर कार्वियोजिनाओं में अरचने, सरकारी, अवरोध और वार विवाद से बचें और नकारात्मक विचारों वाले जट्कियों से दूरी बना कर रखें संतान संबन्धी मामलों में सहयोग मिलेगा और सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी किसी समरों में सम्मानित किये जाएंगे और वैवाहिक मामलों पे लिए आज का दिन अनकूल दाएगा ब्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए सोच और कारे शैली में बार बार परिवर्तन संबावित है मगर सकारात्मक और जाए और काम करने की छमता बनी रहेगी आठिक लावमन मुताबेक मिलता जाएगा और साज्य दारी लावदायक रहेगी सम्मंधित मामलों में यात्रा संबावित है ब्यावसाई की स्थिता कायम रहेगी वैचनात्मक पहलू सक्री रहेगा मगर धैर और सायम रखना चाहिए बिद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिक्षा प्रत जोगिता में सफलता संभावित है कुछ कामों की रुकावटें हो सकती है मगर अधिकतर प्रयास सार्थक होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए साम का समय अनुकूल रहेगा धनुराशिक के जात्कों को कारेच्षित संबंधित मामलों में सावधानी अप्यक्षित है अनावशक विवाद और रुकावटें संभावित है हलाकि आपके मेहनत के अनुरूप योजनाव का विश्तार हो सकता है आवशक संसाधनों में खर्च की स्थित्पी बनी रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है साजेदारी के काम आज के लिए लावदायक रहेंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा विद्यातियों को मेहनत का लाव मिलेगा और स्वास संबंधि आवसक साउधानी बनाए रखें साथ ही वाहन साउधानी से चलाएं मकर राशी के जात्मों को अपने स्वास्त पर ध्यान देना चाहिए मगर कारी ओजनाय सुचारू ढंक से चलती रहेंगी सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा अतिरित कार्यभार महसूस करेंगे और कारे छेत्र में सहयोग मिलेगा मगर वैवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा अध्यन अध्यापन के लिए मेहनत करनी पड़ेगी और संतान संबंधि दाईत्र की पूर्ती होगी कुम्भ राशी के जात्मों को कारे छेत्र की सकरियता बनी रहेगी के रुके हुए काम संपन्ध होंगे और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर शाम के बाद व्यावसाइक उतार चड़ाव संभावित है हलाकि लावदायक प्रस्ताव सामने आएंगे आपके बुद्धी कोस्तों से बिगड़ते हुए काम भी बन सकते हैं किसी महिला के सहयोग से आपके प्रभाव में बिगड़ियोगी प्रतियोगी भावना विक्सित होगी सासन सत्ता का सहयोग बना रहेगा बिद्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल होगा सुच्छा प्रत्योगिता में सफलता मिल सकती है और विरोधियों से सावधानी अपेक्षित है मीन दाशी के जात्कों के सक्रियता और आत्मिश्वास में उतार चपाव बना रहेगा अपने ही कामों पर संदेह की स्थिती संभावित है चंदर्मा के ब्रिहस्पती के साथ आठने घर में होने से कारेच्षित की निरंतरता प्रभावित हो सकती है कोई यारोप लग सकता है और साजिस के सिकार हो सकते है मगर साम के बाद में कारात्मक विचारों को बल मिलेगा सावधानी बनाए रखें भावुकता में निरने लेना उचित नहीं होगा संतान संबंदी चिंता लगी रहेगी सक्षा प्रत्योगिता में परिश्रम करना पड़ेगा आर्थिक लाव सामाने रहेगा और स्वास संबंदी आवसक सावधानी रखनी चाहिए साथ ही वाहन सावधानी से चलाए आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाये